हेलो एवरीवन, रिसेंटली मैंने gokarna विज़िट किया था, तो आज का ये व्लॉग है मेरा gokarna पे और ये है वाइट पर्ल क्रूज़ जिसमें मैंने दो दिन का स्टेकेशन लिया था। एंड ये है इसके आसपास का व्यू। ये क्रूज़ जो है ये बैक वाटर्स पे खड़े रहती है और एंड ये राइड कराती है आसपास के सारे बीचेस का जो gokarna में है। तो चलिए इसका रूम टूर कर लेते हैं। तो ये है मेरा प्यारा सा रूम, इंटीरियर वुडन है, बेड भी काफ़ी कोजी है और ये है रूम से व्यू जो बहुत प्यारा है। फिर आते ही उन्होंने हमें welcome drink दिया जिसे हम दोनों ने मिलके एंजॉय किया विद this view. And क्योंकि हम मॉर्निंग आवर्स में आ चुके थे तो इसलिए उन्होंने हमें साउथ इंडियन ब्रेकफास्ट सर्व किया जो बहुत अच्छा था विद this view. फिर हमने कॉमन सिटिंग एरिया में काफ़ी देर चिल किया, रिलैक्स किया और इसके बाद हम मैं आ गई डेक पे और यहाँ से भी मैंने थोड़ी देर ये फ्रेश एयर और व्यू को एंजॉय किया विद this T. And इसका व्यू इतना अच्छा है कि मैंने हर शॉट इस व्यू के साथ ही लेने की कोशिश की। और ये देखिए स्पीड बोट्स जा रहे हैं ट्रेवलर्स को लेके आसपास के जो आइलैंड्स है या बीचेस है वहाँ पे एडवेंचर एक्टिविटीज़ कराने के लिए ये स्पीड बोट्स आपको लेके जाती है। और हमने तो ये सोचा कि पहले दिन हम इस क्रूज़ पे ही एंजॉय करेंगे एंड शाम को हमने इनका टू आवर्स का इवनिंग राइड एंजॉय किया। इस राइड के दौरान हमें टू आवर्स तक सनसेट का व्यू एंजॉय करने का मौका मिलता है और gokarna के आसपास के सारे बीचेस को ये क्रूज़ दूर से ही दिखाती है और डीजे, डांस, रिफ्रेशमेंट सब कुछ रहता है इस राइड के दौरान। और ये व्यू सनसेट का इतना प्यारा है कि आप यहाँ आओगे तभी पता चल पाएगा। मैंने तो भर भर के शॉट्स लिए हैं और बहुत एंजॉय किया। आप अगर gokarna विज़िट कर रहे हो तो आप स्टेकेशन भी ले सकते हो, अदरवाइज़ आप ये टू आवर्स का क्रूज़ राइड भी ले सकते हो जो कि एवरी डे इवनिंग में होता है। वो once in a lifetime experience है और ये बहुत ही प्यारा है। और आप फ्रंट में इस तरह से बैठ के अकेले एंजॉय कर सकते हो या डेक पे सबके साथ डांस एंड डीजे एंजॉय कर सकते हो। एंड फिर अगले दिन मॉर्निंग मैंने अपना डे स्टार्ट किया इस ब्यूटीफुल व्यू से और उनकी कड़क चाय से और पानी का कलर देखिए। और उसके बाद हमने डिसाइड किया कि आज हम gokarna विज़िट करेंगे जो कि जित थोड़ा बहुत एक्सप्लोर करने का हमारा मूड था। तो हमने स्कूटी रेंट पे लिया और हम निकल पड़े gokarna एक्सप्लोर करने के लिए। ये क्रूज़ वाला लोकेशन सिटी सेंटर से लगभग फोर टू फाइव किलोमीटर्स दूर है एंड स्कूटी यहाँ पे इजीली अवेलेबल हो जाती है रेंट पे और ये सबसे बेस्ट वे है गोकर्णा एक्सप्लोर करने का, अफोर्डेबल वे भी है सबसे। और सी वर्ड मुझे दूर से ये पोस्ट ऑफिस दिखा जो कि काफ़ी क्यूट था, छोटा सा। इसके बाद हम मेन बीच जो कि है गोकर्णा बीच, वहाँ चले गए और थोड़ी देर हमने बीच एंजॉय किया, पानी को एंजॉय किया। बट मौसम काफ़ी गर्म था और साढ़े बारह बज रहे थे तो हम ज़्यादा देर बीच पे नहीं रुक पाए, गर्मी हो रही थी। तो हमने आस-पास में थोड़ा बहुत शॉपिंग किया और वापस हम अपने क्रूज़ पे लौट आए। और यहाँ पे मैंने फ़र्स्ट टाइम फ़िशिंग ट्राई किया। फ़िशिंग के लिए वैसे तो मॉर्निंग आवर्स सही रहते, पर लकीली सी वर्ड मुझे ये फ़िश मिल गई। और यहाँ पे तो बर्ड्स भी फिशिंग कर रहे थे और ये देखने का एक्सपीरियंस भी बहुत अमेजिंग था। फिर हमें डिलीशियस लंच सर्व किया गया। इनका कोस्टल फूड और ये पॉम्फ्रेट तवा फ्राई बहुत टेस्टी था, you must try it. फिर हमने सोचा कि आज हम एडवेंचर एक्टिविटीज़ ट्राई करते हैं, तो हमने एवरग्रीन एडवेंचर्स को सिलेक्ट किया एंड क्रूज़ वालों ने ही हमें एडवेंचर एक्टिविटीज़ से कांटेक्ट करवा के दिया और बोट हमें क्रूज़ पे ही लेने आ गई। फिर हम उनके साथ चले गए एडवेंचर एक्टिविटीज़ करने के लिए पास के ही एक आइलैंड में, जो कि लगभग थर्टी मिनट्स ही लगा हमें वहाँ तक पहुँचने के लिए। उन्होंने हमें लाइफ जैकेट पहनाया हुआ था और सारे प्रिकॉशंस उन्होंने लिए हुए थे। वैसे तो मुझे स्विमिंग नहीं आती एंड पानी से भी मुझे बहुत डर लगता है, बट उन्होंने हमें ये बताया कि ये सब कुछ हंड्रेड परसेंट सेफ़ है, कोई रिस्क नहीं है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसे ट्राई कर ही लिया जाए और हमने ये एडवेंचर ट्राई करने का सोचा। और ये देखिए ये आइलैंड जो कि दूर से काफ़ी डरावना, कोई हॉलीवुड थ्रिलर मूवी का प्लॉट लग रहा है, बट आसपास में और भी बोट्स थे और लोग कायाकिंग कर रहे थे, तो मुझे हिम्मत हुई और मैंने सोचा चलो इसको ट्राई कर लेते हैं, जो कि मेरा फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस था वाटर गेम्स का, वाटर एडवेंचर का। तो फाइनली हम आइलैंड तक पहुँच गए और उसके बाद पहले तो थोड़ा बहुत हमने शूटिंग वगैरह किया और बीच को एंजॉय किया। ये बीच भी बहुत काम और रिलैक्सिंग सा था, बहुत शांत माहौल था, सनसेट का टाइम था, तो बहुत अच्छा लगा पानी में वॉक करने में। वैसे तो ज़्यादा कुछ एक्सप्लोर करने के लिए नहीं है यहाँ पे, क्योंकि ये आसपास में रॉक फॉर्मेशंस है, रॉकी बीच है, तो ज़्यादा देर आप यहाँ तक जा नहीं पाते, बट जितना तक एक्सप्लोर कर सकते हैं वहाँ तक एक्सप्लोर किया। और ये पानी, ठंडी पानी भी बहुत अच्छी लग रही थी जब पैरों को टच कर रही थी। एंड then मैंने कायाकिंग ट्राई किया फर्स्ट टाइम। पहले तो मुझे बहुत ही ज़्यादा डर लग रहा था और समझ में भी नहीं आ रहा था कि किस तरफ मूव कर रहा है। तो फिर धीरे धीरे मैंने थोड़ा सा हिम्मत करके एक दो शॉट्स भी लिए और आसपास में देखिए लोग भी कायाकिंग कर रहे हैं। और कायाकिंग करते समय भी जो आसपास का व्यू दिख रहा था ना, वो बहुत ही ज़्यादा प्यारा दिख रहा था।
और मुझे वाटर स्पोर्ट्स का कोई भी एक्सपीरियंस ना होते हुए मैंने इस चीज़ को कर लिया, एंजॉय कर लिया, और वो भी फर्स्ट टाइम समुंदर पे। वैसे हम ज़्यादा गहराई तक नहीं गए थे, हम बीच के पास-पास में ही थे। तो आ, मैं बोल सकती हूँ गारंटी से कि इसे कोई भी कर सकता है और ये बिल्कुल सेफ़ है। और जो बोट है वो भी पास में खड़े होके सबको देख रही थी। तो फिर फाइनली हम उन्होंने बोला कि हमें एक केव एक्सप्लोर करना है, जो कि इस केव का रास्ता फोर्ट तक जाता था, बट कुछ सालों पहले लैंडस्लाइड की वजह से रास्ता बंद हो गया था। अंदर हम 50 मीटर्स तक ही गए थे, लेकिन काफ़ी अंधेरा, गर्मी हो रही थी, तो हम बाहर आ गए। एक्सप्लोर करने के लिए कुछ खास नहीं था, बट एक केव का एक्सपीरियंस था, दैट्स इट। एंड अंधेरे की वजह से कोई शॉर्ट्स हम ले नहीं पाए, बट ये एक्सपीरियंस भी अच्छा था। छोटा सा केव था, मे भी अंदर तक और गहरा होता तो पता नहीं क्या होता। और ये देखिए एडवेंच एवरग्रीन एडवेंचर्स की जो बोट है वो भी यहीं पे खड़े हैं। वो लोग दो से तीन घंटे का टाइम देते हैं हमें, ताकि हम अच्छे से एंजॉय कर पाए। और मैंने अगेन सेकेंड राउंड कायाकिंग करने का सोचा, क्योंकि तब तक मुझमें काफ़ी हिम्मत आ गई थी, तो मैंने सोचा फिर थोड़े से थोड़ी देर तक एंजॉय किया जाए। तो फिर से मैंने कायाकिंग किया और इस बार मैंने एवरग्रीन एडवेंचर्स का एक क्लोज शॉट भी लिया अच्छे से पास से, और ये भी बहुत अच्छा लग रहा था। और फिर ये देखिए लोग बैडमिंटन खेल रहे हैं और बॉल से खेल रहे थे। एंड फाइनली ये एडवेंचर ख़त्म हुआ और हम क्रूज़ के लिए वापस लौट रहे थे। और ये भी बहुत ही प्यारा सा एक्सपीरियंस था मेरा यहाँ Gokarna में। और ये देखिए दूर से ही मेरा क्रूज़ दिख रहा था जो सनसेट राइड पे निकल चुका था। तो हमने रास्ते में ही क्रूज़ में एंटर कर लिया बोट से। और फिर मैंने यहाँ पे डीजे एंड डांस देख देख के एंजॉय किया, रिलैक्स किया। एंड लकीली उस दिन फुल मून नाइट था, तो व्यू का तो मैं क्या ही बताऊँ। और गाइस अगर आप Gokarna आने का सोच रहे हैं तो ये एक्सपीरियंस आप ज़रूर कीजिएगा, क्रूज़ राइड का, एडवेंचर स्पोर्ट्स का। यहाँ पे मुझे कितना मज़ा आया आप इस वीडियो को देख के समझ पाएंगे, बट असली मज़ा अगर आपको लेना है तो आपको यहाँ आना ही पड़ेगा, विज़िट करना ही पड़ेगा, क्योंकि ये once in a lifetime experience है। और अगर मेरे वीडियोस आपको अच्छे लगते हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और मुझे ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा। Thank you.